आपका फिर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज फिर एक नई जानकारी लेकर आए हैं, तो चलिए दोस्तों हमारे साथ बने रहिए। CITU द्वारा कल Visakhapatnam में केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के ट्रेड यूनियनों का सम्मेलन आयोजित किया गया था। तेईस और 24 फरवरी 2022 को होने वाली दो दिवसीय आम हड़ताल को सफलतापूर्वक आयोजित करने के लिए Convention आयोजित किया जाता है। विभिन्न सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों जैसे Petroleum, प्राकृतिक गैस, Steel, बिजली, कोयला, दूरसंचार, Engineering, उर्वरक आदि का प्रतिनिधित्व करने वाले प्रतिनिधि इस Convention में भाग लिया। BSNL का एक प्रतिनिधिमंडल जिसमें comrade Animesh Mitra president, Com.P.Abhimanyu GS, Com.K. Ramadevi उपाध्यक्ष CHQ, comrade Latchi Raju अध्यक्ष AP circle और कॉमरेड सागर जिला सचिव Visakhapatnam में भाग लिया। कॉम के CITU के अध्यक्ष हेमलता ने अध्यक्ष भाषण दिया। CITU के महासचिव कॉमरेड तपन सेन ने सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों पर विस्तार से बात की और सार्वजनिक क्षेत्र की ट्रेड यूनियनों से हड़ताल को सफल बनाने का आह्वान किया। CITU के सचिव कॉमरेड स्वदेश देव राय ने सार्वजनिक क्षेत्र पर किए जा रहे हमलों पर बात की। Com.P.Abhimanyu महासचिव ने सम्मेलन को संबोधित किया और BSNL में आम हड़ताल आयोजित करने के लिए की जा रही तैयारियों के बारे में बताया। Convention ने सार्वजनिक क्षेत्र के दूर दूरसंचार कर्मचारियों से आम हड़ताल को पूरी तरह सफल बनाने का आह्वान किया है ताकि सार्वजनिक क्षेत्र पर हमलों और सरकार की निजी समर्थक नीतियों को पराजित किया जा सके। तो दोस्तों आप लोग सभी तेईस आप लोग भी जो है तेईस और 24 फरवरी को इसमें ज़रूर भाग लीजिएगा ताकि अगर यह सफल रहे तो सरकार पर एक प्रेशर बनेगा। और अभी जिस तरह से कंपनियों को प्राइवेट की जा रही है और प्राइवेट नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों BSNL की सभी कर्मचारी को इसमें भाग लेना चाहिए क्योंकि सरकार की गलत नीति के कारण आज BSNL को 4G नहीं मिल रहा है, जबकि दूसरी कंपनी 5G की ओर बढ़ रहा है। ये एक बहुत ही विवादास्पद राजनीति चल रही है जिसमें टेलीकॉम, जो सरकारी टेलीकॉम कंपनियां हैं उनको पीछे धकेल रही है, जबकि प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी को आगे करने के लिए हर कदम प्रयास कर किया जा रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये न्यूज़ आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, लगा है अच्छा लगा होगा तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।